नभीन में हो मंडी में आलू के दामों में गिरावटाई और प्याज के दामों में उच्छाल हुई है जिसके संबंद में आलू प्याज के आर्टियों ने बताया कि लाल आलू 1300 से 1400 रुपे प्रतिकुंतल तथा सफेद आलू 1000 से 1100 रुपे प्रतिकुंतल बिख रहा है उन्ह वाले दिनों में आलू और प्याज के दामों में वढ़ोत्री हो सकती है इस संबंद में गुरकपुर नियू से बात करते हुए नवीन महमा मंडी के आलू प्याज के आरतियों ने कहा हूं में इसलों में आलू चाहए ने हो बात है इस जोखे आशे मरे लाजिए लूगारे रहत हैं वहले दो है इसलिठा सॉत्री चाहए इसलिठा के अगराए आगी सरे नियुक्त नारे इसलिठा अभ़ाएडय अभराएगरा पैंटियू ऐस सेकते हैं अभ़ा एसलिठा कि आखे डाप शुदरसन मोरिया ना अब सभेद आलू बिग्रा दस रुपए किलो का लाल लाला अलू एक पाप बारे रुपए किलो का यल्टी एच तेरे का प्यार एक कई सब्सक्राइश देखा यह दो का बढ़ा है पहले मुझा दो पंदर प्यांका अट आज का इस समय का कि आवक कम है बर्थात का सीजन चला है बाड एरिया है सब आवक कम होने के नाते कि आप अब बढ़े जा अभी इसको कुछ कहा नहीं जा सकता है ना राम जी स्री में रिट का चला अलू अलू अच्छा अलू है एल्टी आलू चोड़ा सोगा है तरतिरा सोगा है और प्याज के बाइस सप्रा किया है कै ड्याशा का अबढ़ा घर क्या करा रहना अधरिया कुह को दाम बढ़ा हुन दक पूर भार नहीं तो भी पाढ़ानी महमत कम्दो लुमा नहीं कि आ पर इसो स लगांगा अवागा अ मानिए भी पानी को सिर्ट जीट है Сергii चल्या casi या कि पानी बाइस होगी सब दाम बढ़ेंगे आवा की क्याज किती है सर आज ही प्याज थोड़ी कम है ज्यादा है नहीं किसी वज़े से थोड़ा महिंगा होगा था कि आज हमारा लाम विक्रम ठाकूर अलु पिरस हो दुका है सफेद वाला ग्यारद भीका है प्याज टेश सो अब बाड़ के बढ़ेंगे आज है अब आज है अब आज है अब बहुत कम आ रहा है पिरोज अमंद राइन मंडी में समय आलू बीक रहा है लाल आलू लंबा एल्टी आलू जो बोलाया था वो तेरा रूपया च्वदा रूबे किलो बेकि रहा है सफेदा और दस रूपे किलो बीक रहा है प्याज बाइस रूपे किलो बीक रही है प्याज बाइस रूपे किलो बीक रही है देखा जा तो दाम बढ़ा नहीं अच्छे क्वाल्टिक दाम बढ़ा लो क्वाल्टिक रहा है याज इससे पहले लो क्वाल्टिक थी तो भी सु मार्केट में आवक जादे सिसम आवक कम हो गई इसलिए प्याज का रेट कुछ बढ़ा हुआ है अब ये उम्मीद तो नहीं लग रहे बढ़ने का विक्री बहुत काफी इलूज है